हेलो विद्यार्थियो आज फिर मेरे यूटूब चैनल में आप सभी का हर्दिक स्वागत आज हम हल संधी प्रकरण के अंतरगत अनुनासिक संधी के बारे में अध्यन करेंगे आईए देखते हैं अनुनासिक संधी से संबंदित प्रमुक सूत्र तो प्रथम सूत्र है यरो अनुनासिक अनुनासिक वा यरह पदान तस्यानुनासिक परे अनुनासिक वास्यात सूत्र का शब्दार जाने हैं तो अनुनासिक अथात अनुनासिक परे होने पर अनुनासिक किसे कहते हैं मुहू अनुनासिक से बोले जाने वाला बर्ण तो यरह यर के इस्थान पर यर क बढ़नाते हैं वा का मदलब विकल्ब से अनुनासिक हा यानि अनुनाशिक हो जाता है आदेश हो जाता है सुत्र का भावार्थ हम उक्त शब्दार्थों के अधार पर जानेंगे तो अर्थ होगा कि अनुनासिक यानि मुख और नाश्का दोनों की साहिता से बोला जाने वाला बर्ण परे होने पर पदांत यानि पद के अंद में आने वाले यरवर्ण भकार भिन बेंजन के इस्थान पर विकल्प से अनुनाश्क आदेश होता है दूसरे शब्दों में ये कहा जा सकता है कि बर्ग के पंचमबन या न परे होने पर पदान्त बर्गी ये बेन जनों अर्थात बर्णों के इस थान पर विकलब से अनुनासिक यानि उसी बर्ग का पांचोंपन्ड आदेश हो जाता है स्थानें तरतमहा परिवाशा शूत्र की साहिता से ये अनुनासिक आदेश निमने प्रकार से होंगे अर्थात पदांत यरवर्ण में कवर्ग ये कोई बर्ण है तो उसके स्थान पर इसी का पंचमबर्ण न हो जाएगा और पदांत यरवर्ण चवर्ग ये बर्ण का कोई बर्ण हो पदांत में तो उसके स्थान पर चवर्ग का पंचमबर्ण हो जाएगा इसी प्रकार पद के अंत में यदि टवर्ग का कोई बर्ण हो तो उसके अंतर टवर्ग का ही इना आदेश हो जाएगा और पदान्त तवर्ग का कोई बढ़न है तो इसके इस्थान पर नकार हो जाएगा और पदान्त पवर्ग या कोई बढ़न है तो इसके इस्थान पर मकार हो जाएगा तो इस परिकार ये सूत्र का आर्थ है अब इसको हम उधारन के द्वारा समझेंगे तो एतन मुरारही एतद मुरारही यह इस रूप को हम देखते हैं तो एतद प्लस मुरारही यहां पर पदान्त तवर्गस्थ धकार जो की यर्वन है के परे अनुनासिक वर्ण मकार आया है अतह यरो नुनासिक वा इस सुत्र के द्वारह इस्थानें तरतम परिभाशा सुत्र की सायथा से पदान्त यर्वन दकार को विकल्प से अनुनाशिक आदेश यानि तवर्ग का ही पंचमबन नकार होकर एतन मुरारही और संयूक्त करने पर एतन मुरारही यह रूप से दोता है विकल्ब के अभापक्ष में एतद प्लस मुरारी हर्था एतद मुरारी यही रूप रहता है अब इसको इसपश्ट करें हम सुधार में कि एशह मुरारी ही इस बिक्रे में कर्मधारिय समाथ हो एतद प्लस मरारी रूप बनता है यहाँ सुप लोप ओने पर भी प्रत्या लोपे प्रत्या लक्षनम इस परिभाशा सूत्रो्त के द्वारा दकार पदान्त हो जाता है कि आनुनासिक स्वर और व्यंजन दो नहीं हो सकते हैं किम्तिक पदात यंद के पश्चाहत अनुनासिक स्वर नहीं दिखाई जैने से वहा अनुनासिक से कि वल व्यंजन अनुनासिकों का union होता है या मह गढना नाम сцен म्ह इसी प्रकार यह सकत है खाँ नहीं मिलते हैं अब अगला अनुनासिक संदि यह अगला वारतिक है वह इसी शूत्र का और इस प्रत्य हो जिसका पहला वर्ण आनुनासिक हो जैसा प्रत्य हो जिसका पहला वर्ण अनुनासिक हो तो उस पदान्त यर्को नित्य पहले वाले सुत्र से तो विकल्ब से होता है यह अनुवायरी रूप से होता है तो यह इस्थानें तरतमा परिभाशा शूत्र की साहिता से यह आदेश निमने प्रकार होंगे जिसे कवर्गस्थ बढ़न है तो अर्थात पूरु शूत्र की भाती ही यह आदेश होंगे तो वारतिक को हम निमने प्रारूप से भी समझ सकते हैं कि पदांत यर है और यर के बाद वानुनासे कादी प्रत्य है तो उस यर को नित्य अनुनासे कादेश यानि याम गाना नाम ऐसे कोई होगा इसको हम उधारनों के द्वारा समझें जैसे तद प्लस मात्रम यहां पदांत यरवन अर्था तवर्गस दकार के परे मकार आदी यानुनासिक आदी प्रत्य मात्र चाया है अतैस्थानें तरतम परिभाशा शूत्र की साहिता से प्रत्य भाशायाम नित्यम इस वार्तिक से दकार को नकार आदे सोकर तन मात्रम यहां इस्तिती बनती है बन स तन मात्रम यह रूप से दो जाता है इसको एक और उधारण के द्वारा समझें कि तन मयम तो इसका संदी विच्छे दोगा तद प्लस मयम यहां पदांत यर्वन कीया है दकार के परे मकार आदि प्रत्य मयट आया है मयम शब्द मयट का रूप है अतास इंहीं तरतम हो जाया। प्रत्य भाषायम निट्यम्स वारतिक से दखार को क्या जाता है नकार आदेश ओकर तन मयम यह रूफसिद्ध होता है इसी प्रaste-अर चिंद्मयम भी हो जाएगा ऐद गया got ज़िए अब होता है इस वारतिक में हौ आप यदिन मयम रूफसिद्ध ह होता है वेदिक संस्कृत में नहीं दूसरा जहलाम जशोयंति की द्रेश्टी में यह सूत्र या अवार्तिक असिद्ध है अते जहां जहलाम जशोयंति का विशे होगा बहां पहले जस्त्व आदेश होगा और फिर अनुनासिक आदेश होगा तो आज के लिए अनुनासिक संदी से संबंद इतना है भन्नबाद